Welcome to onlyias। स्वागत है आप सभी लोगों का Prelim Booster News Discussion में। आज 2 सितंबर 2022 है। तो आइए देख लेते हैं कि ऐसे कौन से इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं जो आज हमें कवर करने हैं। हमारा फर्स्ट आर्टिकल एक्सरसाइज सिनर्जी के बारे में है। आपने बॉलीवुड की मूवीज में देखा होगा, कुछ गुंडे किसी वेल्दी व्यक्ति के बेटे अथवा बेटी को किडनैप कर लेते हैं, उसके बदले में वो पैसों की मांग करते हैं। इसे रैंसम की वसूली कहा जाता है। लेकिन अब लूटर्स को आपसे पैसे ऐंठने के लिए आपके परिवार के सदस्यों को किडनैप करने की आवश्यकता नहीं पड़ती, क्योंकि डिजिटल डोमेन इतना ज़्यादा बढ़ चुका है कि वो आपके किसी भी डिजिटल डिवाइस को अटैक कर सकते हैं किसी मालवेयर के ज़रिए, और इन मालवेयर्स के ज़रिए वो आपके डिजिटल डिवाइस को अटैक करके उसमें से कोई इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन, डेटा, वीडियोस या पिक्चर्स चुरा लेते हैं जो आपके लिए सेंसिटिव हो, और उनके बदले में आपसे पैसों की मांग की जाती है। इस प्रकार के मालवेयर्स को रैंसमवेयर कहा जाता है और इस प्रकार के अटैक को साइबर अटैक कहा जाता है। जब ऐसे साइबर अटैक्स होते हैं तब रोल आ जाता है साइबर सिक्योरिटी एजेंसीज का, जिनकी जिम्मेदारी होती है कि आपको ऐसे अटैक से बचाया जाए। India में ऐसी ही एक एजेंसी है जिसका नाम है CERT In, Indian computer emergency response team. लेकिन कई बार अटैक करने वाले लोग किसी दूसरे देश में बैठे होते हैं। ऐसी स्थिति में दो देशों की एजेंसीज के बीच में कोलैबोरेशन या कोऑपरेशन बहुत जरूरी हो जाता है, क्योंकि अगर अटैक India में हो रहा है और अटैकर किसी दूसरे देश में बैठे हैं तो बिना कोऑर्डिनेशन के इन अटैक्स को नहीं रोका जा सकेगा। इसी उद्देश्य से सर्ट इन ने अभी कोलैबोरेट किया है जो साइबर सिक्योरिटी एजेंसी है सिंगापुर की, उनके साथ, और सिनर्जी नाम की साइबर सिक्योरिटी एक्सरसाइज को कंडक्ट किया गया 13 देशों के लिए। ये साइबर सिक्योरिटी एक्सरसाइज 13 कंट्रीज के कोलैबोरेशन के साथ कंडक्ट की गई है। एक्सरसाइज में बेस्ट प्रैक्टिसेस को ऑप्ट किया जाएगा। हम एक ऐसा नेटवर्क तैयार करें किस प्रकार के रैंसमवेयर या फिर साइबर एक्सटॉर्शन अटैक्स को रोका जा सके। इंटरनेशनल काउंटर रैंसमवेयर जो इनिशिएटिव है रेजिलियंस वर्किंग ग्रुप का, उसी का हिस्सा रहा ये एक्सरसाइज सिनर्जी, जिसे लीड किया गया नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल सेक्रेटेरिएट के लीडरशिप में। थीम रही building network resiliency to counter ransomware attacks. जो एक्सरसाइज है यहाँ पे रियल लाइफ साइबर इंसिडेंट को डिपिक्ट किया गया, मतलब किसी एक व्यक्ति को अटैक किया गया है, साइबर अटैक करके उससे जो रैंसम है वो कलेक्ट करने की कोशिश की जा रही है, लेकिन ये एक बहुत बड़े नेटवर्क के द्वारा किया जा रहा है जो कि ultimately global cyber security crisis में कन्वर्ट हो जाता है। इसे कैसे टैकल किया जाएगा सभी देशों के द्वारा मिलकर, इसकी ही प्रैक्टिस की गई, कोशिश की गई। सिग्निफिकेंस ये है कि इस प्रकार की मीटिंग्स के जरिए अच्छा कोऑर्डिनेशन और कोऑपरेशन स्टैब्लिश हो जाता है, और अगर कोई ऐसी सिचुएशन बनती है तो ये सभी लोग मिलकर इस प्रकार के अटैक्स को काउंटर कर सकते हैं। CERT In, computer emergency response team, ये India का एक ऑर्गेनाइजेशन है जो मेटी के अंडर में आता है, ministry of electronics and information technology. इसका ऑब्जेक्टिव है India के साइबर स्पेस को बचाना। ये नोडल एजेंसी है जो सभी प्रकार के साइबर सिक्योरिटी थ्रेट्स को हैंडल करती है, जैसे कि हैकिंग या फिशिंग। फिशिंग में आपको ट्रैप करके आपसे पैसे वसूल लिए जाते हैं या फिर चुरा लिए जाते हैं। ये फर्दर कलेक्ट, एनालाइज और डेसिमिनेट करते हैं कोई भी ऐसी इंफॉर्मेशन जो साइबर इंसिडेंट्स की हो। CERT In incident prevention and response services देता है, ऐसे इंसिडेंट होना और अगर हो गए तो कैसे रिस्पॉन्ड करना है, और वो ऐसा सिक्योरिटी क्वालिटी मैनेजमेंट सर्विसेज भी प्रोवाइड करवाते हैं ताकि ऐसी चीज़ों के लिए हम वेल प्रिपेयर्ड रहें।
हमारा नेक्स्ट आर्टिकल अटल ब्रिज के बारे में है। प्राइम मिनिस्टर ने भी हाल ही में इनॉग्रेट किया एक अटल ब्रिज जो साबरमती रिवर पे गुजरात के अहमदाबाद सिटी में इनॉग्रेट किया गया है। पेडेस्ट्रियन ओनली है, केवल पैदल जाने वाले लोग जा सकते हैं, मतलब इस पर से व्हीकल्स नहीं जाएंगी। बड़ा ही खूबसूरत ब्रिज है, आप इसे इस इमेज में भी देख सकते हैं। ये पैदल चल के इस्तेमाल किया जा सकेगा साबरमती नदी को क्रॉस करने के लिए गुजरात अहमदाबाद में। जो पेडेस्ट्रियंस हैं, इसके अलावा जो साइकिलिस्ट हैं वो भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। जो रिवर का लोअर लेवल है, अपर लेवल है, दोनों ही जगह से लोग इसे एक्सेस कर सकते हैं। जो लेवल लोअर लेवल पे हैं रिवर के, उनके लिए स्टेयर्स लगाई गई हैं, वो उन स्टेयर्स से चढ़ के ब्रिज पे जा सकते हैं। जो अपर लेवल पे हैं वो सीधा एक्सेस कर सकते हैं, तो सभी के लिए एक्सेसिबल होगा। साबरमती नदी की बात करते हैं तो वेस्ट फ्लोइंग रिवर्स में काफ़ी इंपॉर्टेंट नदी है ये। अरावली रेंज में ओरिजिनेट होती है राजस्थान के उदयपुर डिस्ट्रिक्ट में और अल्टीमेटली गल्फ ऑफ खंभात में गिर जाती है। देखिए यहाँ पर इसका कैचमेंट एरिया है, यहाँ से ये फ्लो होते हुए फिर यहाँ पे आके गल्फ ऑफ खंभात में गिर जाती है। 371 किलोमीटर की ये जर्नी कंप्लीट करती है साउथ वेस्टर्ली डायरेक्शन में राजस्थान और गुजरात से होते हुए। हमारा next article animal birth control rules 2022 के बारे में है। हाल ही में ministry of animal husbandry and dairying ने इन रूल्स को नोटिफाई किया है। इसे ministry of animal husbandry and dairying ने रिलीज किया है, ये तो इंपॉर्टेंट जानकारी हो ही गई। इसके माध्यम से जो एनिमल्स में बर्थ कंट्रोल होता है उसे इंश्योर किया जाएगा, जैसे कि डॉग्स, कैट्स या स्ट्रीट डॉग्स, ताकि उनकी ओवर क्राउडिंग को हम प्रिवेंट कर सकें, रोक सकें, उनकी संख्या ज़्यादा बढ़ने ना पाए। ये ऑब्जेक्टिव है। क्या है प्रोविजंस? वैक्सीनेशन किया जाए, इम्यूनाइजेशन किया जाए, स्टरलाइजेशन किया जाए स्ट्रीट या स्ट्रे डॉग्स का, कैट्स का, उनके ओनर्स की मदद से या फिर लोकल सिविक अथॉरिटीज़ की मदद से, ताकि उनकी संख्या को कंट्रोल किया जा सके। यूथेनेशिया अलाउ कर दिया गया है। अगर कोई जीव इतना ज़्यादा बीमार है कि उसे क्योर नहीं किया जा सकता या वो इतना ज़्यादा घायल हो चुका है कि उसकी जान चली जाएगी किसी स्ट्रीट डॉग की, तो उन्हें यूथेनेशिया दिया जा सकता है ताकि वो पीसफुली अपनी जो लाइफ है उसे एंड कर पाएँ। मॉनिटरिंग कमेटी को भी प्रपोज किया गया है जो डिसाइड करेगा कि जो स्ट्रीट डॉग की एक्सेस पॉपुलेशन है उसे कैसे कंट्रोल किया जाए, क्या प्रोग्राम्स हो स्पेसिफिक एरिया या ओरिजिन में। ये एनिमल हेल्पलाइन को भी सजेस्ट कर चुके हैं कि सेटअप किया जाए ताकि लोकल अथॉरिटीज रिस्पॉन्ड कर सकें कोई कंप्लेन आती है डॉग बाइट का या रैबिड डॉग्स का जिससे रेबीज का खतरा हो। Fixed responsibility resident welfare association की कर दी गई है। कई बार अक्सर काउंटर हो जाता है क्योंकि जो स्ट्रीट डॉग्स वगैरह होते हैं वो कई बार लोगों को परेशान कर देते हैं, तो कुछ डॉग फीडर्स होते हैं जो उनको खाना खिलाते हैं, तो एसोसिएशंस उनको काउंटर करते हैं कि आप इनको खाना मत खिलाओ, यहाँ घूमते हैं, परेशान करते हैं। ये काम उन्हीं को दे दिया गया है कि आप खाना खिलाओ ना, आखिर उन्हें खाना कौन देगा, उन्हें खाना किसी न किसी को तो देना पड़ेगा, तो कन्फ्रंटेशन ना हो, इसीलिए रिस्पॉन्सिबिलिटी रेसिडेंट वेलफेयर एसोसिएशन को भी दे दी गई है। तो ये आर्टिकल तो एनिमल बर्थ कंट्रोल रूल्स के बारे में रहा। आगे बढ़ते हैं, हमारा next article anti radiation pills के बारे में है। इस आर्टिकल पे चलने से पहले मैं आपको एक छोटी सी कहानी सुनाता हूं। सपोज करते हैं कि आपके एक मित्र हैं, आपके जो मित्र हैं वो खाना खाने में बहुत चूजी नहीं है, उन्हें जो मिल जाता है पेट भर खा लेते हैं। मतलब अगर आप उन्हें खूब सारे फ्रूट्स खिलाएं पेट भर तो वो खा लेंगे, अगर आप उन्हें नूडल्स दे दें, पिज्ज़ा दे दें तो वो उसे भी भर पेट खा लेंगे। समझने वाली बात है कि हमें ये पता है कि नूडल्स या पिज्ज़ा आपकी हेल्थ के लिए बहुत फायदेमंद तो नहीं, लेकिन फ्रूट्स हैं। आप नहीं चाहते कि आपका फ्रेंड नूडल्स खाए जिससे कि उसकी हेल्थ खराब हो जाए।
आप लोग कहीं बाहर मार्केट में जाने वाले हैं, आपका दोस्त नूडल्स ना खाए, इससे उसे बचाने का सबसे अच्छा तरीका क्या है कि आप नूडल्स के स्टॉल पर जाने से पहले ही किसी फ्रूट के स्टॉल पर चले जाएँ, वहाँ अपने फ्रेंड को भर पेट आप फ्रूट्स खिला दें या शेक पिला दें, उसका पेट भर जाए। उसके बाद अगर वो नूडल्स के स्टॉल के सामने चला भी जाए तो उसका पेट इतना ज़्यादा भरा होगा कि वो नूडल्स नहीं खाएगा। इस तरीके से उसकी हेल्थ सेफ रहेगी। अभी आपको समझ में आ जाएगा कि ये कहानी मैं आपको क्यों सुना रहा हूँ। एक्चुअली में यूक्रेन का जो जापोरिजिया पावर प्लांट है, न्यूक्लियर पावर प्लांट, वो इस समय रशिया के कंट्रोल में आ चुका है। अभी ये जानकारी निकल के आई है कि वो पावर प्लांट फिजिकली डैमेज हो चुका है और हो सकता है कि एक न्यूक्लियर डिजास्टर क्रिएट हो जाए जिसमें उस पावर प्लांट से रेडिएशन निकल कर आए। इसीलिए आसपास का जो रीजन है और वहां पे रहने वाले लोग हैं उन्हें 5.5 मिलियन एंटी रेडिएशन पिल्स की सप्लाई की गई है। रेसिडेंट्स को डिस्ट्रीब्यूट किया गया है ताकि वो उन पिल्स को ले लें और उसके बाद जो रेडिएशन का खतरा है वो कम हो जाए। अब भला ये कैसे होगा, चलिए इसे समझते हैं। हमारे थ्रोट में एक थायराइड ग्लैंड होता है। ये जो थायराइड ग्लैंड होता है ये थायराइड हार्मोन जनरेट करता है। ये जो थायराइड हार्मोन होता है वो हमारे बॉडी के मेटाबॉलिज्म को रेगुलेट करता है, मतलब ये हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। ये थायराइड ग्लैंड होता है इसे आयोडीन की आवश्यकता होती है, इसलिए तो हम आयोडीन युक्त नमक खाते हैं। लेकिन इस थायराइड ग्लैंड के साथ एक प्रॉब्लम है, ये स्टेबल आयोडीन और रेडियो एक्टिव आयोडीन के बीच में डिफरेंशिएट नहीं कर पाता। जो न्यूक्लियर डिजास्टर्स होते हैं उसमें रेडियो एक्टिव आयोडीन रिलीज होता है और हमारी बॉडी में ये थायराइड ग्लैंड उसे एब्जॉर्ब कर लेता है, जिसके बाद हमारे ऑर्गन्स डैमेज होते हैं और कैंसर होने का खतरा बढ़ जाता है। इस प्रकार के रेडिएशन की सिचुएशन में सबसे ज़रूरी ये होता है कि हमारा जो थायराइड ग्लैंड है वो रेडियो एक्टिव थायराइड को एब्जॉर्ब ना करे। लेकिन इसे तो पहचानना आता ही नहीं कि कौन सा स्टेबल आयोडीन है, अच्छा आयोडीन है और कौन सा रेडियो एक्टिव आयोडीन है। तो इससे बचने का सबसे अच्छा तरीका क्या है? इससे बचने का जो तरीका है that is potassium iodide. Potassium iodide की जो टैबलेट्स होती हैं उनमें बहुत सारा स्टेबल आयोडीन होता है। अगर उसे किसी व्यक्ति को दे दिया जाए तो उसमें जो स्टेबल आयोडीन होता है उसे थायराइड ग्लैंड सोख लेता है और सोखने के बाद वो इतना ज़्यादा सैचुरेट हो जाता है कि इसके पास 24 घंटे तक अब आयोडीन को एब्जॉर्ब करने की कैपेसिटी रह ही नहीं जाती। वो कोई आयोडीन एब्जॉर्ब नहीं कर सकता, चाहे वो स्टेबल आयोडीन हो या फिर रेडियो एक्टिव आयोडीन हो। तो मतलब अगर आप एक्सपोजर में जाते हैं रेडियो एक्टिव आयोडीन के, तो आपका थायराइड ग्लैंड उसे नहीं सोखेगा, क्योंकि अब वो सैचुरेट हो चुका है, वो अब कोई आयोडीन नहीं लेगा फॉर 24 आवर्स। उसके बाद आप एक और पिल ले लीजिए। तो इस तरीके से आपकी जो बॉडी है वो रेडियो एक्टिव आयोडीन से बच जाती है। पोटेशियम आयोडाइड आपको इस तरीके से बचा लेता है। वही वाली बात जो मैंने आपसे पहले कही कि अपने दोस्त को खूब सारे फ्रूट्स खिला दीजिए कि उसका पेट भर जाए और वो नूडल्स ना खा सके। वैसे ही यहां पर हम उसे थायराइड ग्लैंड को इतना ज्यादा स्टेबल आयोडीन दे देते हैं कि वो रेडियो एक्टिव आयोडीन को एब्जॉर्ब कर ही नहीं पाता। And that was the fundamental reason कि मैंने आपको वो स्टोरी सुनाई ताकि आप इस सिचुएशन को समझ पाएं।
देखिए, कई बार अनप्लान्ड एक्सीडेंटल इवेंट्स हो जाते हैं जिससे रेडियो न्यूक्लियर हैजार्ड क्रिएट हो जाता है और हम रेडिएशन के एक्सपोजर में आ जाते हैं किसी भी रेडियो एक्टिव सोर्स से। उससे बचने के लिए हम एंटी रेडिएशन टैबलेट्स का इस्तेमाल करते हैं। इन्हीं टैबलेट्स को मैंने यहां पर आपको बताया पोटेशियम आयोडाइड के रूप में। इनमें रेडिएशन एक्सपोजर की कंडीशन में आपको बचाने की कैपेसिटी होती है, क्योंकि इनके पास होता है नॉन रेडियो एक्टिव आयोडीन, जिसे आप स्टेबल आयोडीन भी बोल सकते हो, क्योंकि आपका जो थायराइड ग्लैंड है वो स्टेबल आयोडीन और रेडियो एक्टिव आयोडीन को डिफरेंशिएट नहीं कर पाता। ये कैसे काम करते हैं? देखिए, जब भी कोई रेडिएशन रेडियो एक्टिव डिजास्टर होता है तो रेडियो एक्टिव आयोडीन पूरे एटमॉस्फेयर में फैल जाता है, हवा में, पानी में, खाने में। खाने और पानी में तो आप, आप उस रेडियो एक्टिव आयोडीन से बच सकते हैं, आप उसे गर्म कर लीजिए, उबाल दीजिए, लेकिन जो हवा में है वो तो आपकी बॉडी में जाएगा। उससे बचने में ये जो radio active anti radio active pills होती हैं या फिर पोटेशियम आयोडाइड, ये आपको बचा लेता है। तो ये मैकेनिज्म मैंने आपको बता दिया कि पोटेशियम आयोडाइड की टैबलेट्स कैसे काम करती हैं, ये कैसे थायराइड ब्लॉकिंग करती हैं, जिसके बाद थायराइड फुल हो जाता है, आपका जो ग्लैंड है और वो फर्दर रेडियो एक्टिव आयोडीन को नहीं सोखता और आप इस प्रकार के एक्सपोजर से बच जाते हैं। जो जापोरिजिया न्यूक्लियर पावर प्लांट है ये दुनिया के top ten largest nuclear power plant में से एक है। साउथ ईस्टर्न यूक्रेन में है यहां पर, और अभी ये कब्जे में आ चुका है रशिया के, फिजिकली डैमेज हो चुका है, इसीलिए खतरा बना हुआ है। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल इंडियन नेवी के इंसाइन के बारे में है। इंसाइन इंडियन नेवी के फ्लैग को कहा जाता है। अभी हाल ही में जब India का पहला एयरक्राफ्ट कैरियर आईएनएस विक्रांत 2 सितंबर को, यानी कि आज के दिन लॉन्च किया गया है, उसी दौरान इस इंसाइन को भी चेंज कर दिया गया है। तो ये पूरा चेंज हो चुका है आज के दिन। ये जो इंसाइन है वो नेशनल फ्लैग होता है, जिसे शिप या एयरक्राफ्ट कैरियर पे या एयरक्राफ्ट पे लगा दिया जाता है। जो इंसाइन है इंडियन नेवी का प्रेजेंट में, उसमें सेंट जॉर्ज का एक क्रॉस हुआ करता था। ये क्रॉस आप देख रहे हो, ये स्ट्रेंज है क्योंकि अंग्रेजों के समय का क्रॉस है, स्ट्रक्चर है, और उसके लेफ्ट कॉर्नर पे हमारा इंडियन ट्राई कलर यानी कि फ्लैग होता है। ये अभी तक क्यों था, ये आश्चर्य की बात थी। खैर, अभी इसे चेंज कर दिया गया है क्योंकि ये कॉलोनियल पीरियड के ओरिजिन में हमें उसका एक ट्रेस बताता है। इंडियन नेवी की बात करें तो ये 2 अक्टूबर 1934 को अपना ओरिजिन ट्रेस करता है, जब से रॉयल इंडियन नेवी के फॉर्म में बनाया गया था। 26 जनवरी 1950 को हमने इसमें से रॉयल हटा दिया और ये बन गई इंडियन नेवी। सेंट जॉर्ज का क्रॉस ये एक्चुअली में क्रिश्चियन वॉरियर सेंट जो सेंट जॉर्ज थे उनके नाम पर है। क्रूसेड के समय में, थर्ड क्रूसेड में इन्होंने लड़ाई लड़ी थी। क्रूसेड धर्मयुद्ध हुआ करता था, रिलीजियस वॉर हुआ करता था, जो ग्यारहवीं, बारहवीं और तेरहवीं शताब्दी में चला मुस्लिम्स एंड क्रिश्चियंस के बीच में। ये इंग्लैंड के फ्लैग पर होता है जो कि यूनाइटेड किंगडम का पार्ट है, लेकिन ये हमारे इंडियन नेवी के फ्लैग पर भी था और अभी हमने इसको हटा दिया और इसकी जगह पे शिवाजी का जो एक सिंबल है उसे प्लेस कर दिया गया है। और अब हमारा इंसाइन ऐसा दिखता है जहां पर शिवाजी का जो एक सिंबल है उसे पोर्ट्रे किया गया है इंडियन नेवी के इंसाइन पर। हमारा ट्राई कलर फ्लैग होगा और ये ऑक्टागोनल स्लीप में है, जो कि ये दिखाता है कि इंडियन नेवी हर डायमेंशन में अपने ऑपरेशंस को कंडक्ट करती है। जहां पे शंग नो वरुण लिखा हुआ है। वरुण जो हैं वो गॉड ऑफ ओशन माने जाते हैं कि उनकी जो छाया है वो हम पर बनी रहे और हम अच्छी तरीके से अपनी सिक्योरिटी को इंश्योर कर पाएं। तो that is a significant change जो अभी हो चुका है। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल व्हेल शार्क के बारे में है। Delhi based non profit wild life trust of India ने अभी हाल ही में save the whale shark campaign चलाया है कर्नाटका, केरला और लक्षद्वीप में, ताकि इन्हें बचाया जा सके। कोलैबोरेशन रहा है फॉरेस्ट एंड फिशरीज डिपार्टमेंट का। जो कैंपेन है इसके माध्यम से जो एक्सीडेंटली ये फिशिंग नेट में फंस जाते हैं उससे भी उन्हें निकालने और बचाने की कोशिश की जाएगी। एक मोबाइल एप्लीकेशन होगा जहां पर ऐसे इंसिडेंट्स को ट्रैक किया जा सकेगा। व्हेल शार्क ये मतलब अर्थ पर पाई जाने वाली सबसे बड़ी फिश है, की स्टोन स्पीसीज है जो हमारे मरीन इकोसिस्टम के लिए बहुत ज़रूरी होती है। ये 18 मीटर तक लंबे हो सकते हैं और इनका वेट 21 टन तक हो सकता है। ये ओवो विविपेरस होते हैं, मतलब ये है तो मछली लेकिन अंडे नहीं देते बच्चों को, यानी कि अपनी बच्चों को ये जन्म देते हैं और सेक्सुअल मैच्योरिटी 10 साल के आसपास आ जाती है। तो ये तो डिफरेंस हो गया बाकी फिशेस से। ये ट्रॉपिकल ओशन में रहना पसंद करते हैं, छोटे फिशेस, स्क्विड्स या और छोटे क्रिएचर्स को खाते हैं समंदर में। इंडियन कोस्ट पे ये बड़ी संख्या में पाए जाते हैं और गुजरात के कोस्ट पे ये शार्क्स बड़े साइज में देखी जा सकती हैं। वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के शेड्यूल 1 में है। आईयूसीएन में इन्हें इंडेंजर्ड डिक्लेयर किया गया है और आईयूसीएन का जो ग्रीन स्टेटस असेसमेंट होता है उसमें लार्जली डिप्लीटेड बताया गया, मतलब इनकी संख्या लगातार कम हो रही है। 30 अगस्त को international whale shark day observe किया जाता है। इस बार थीम रही the future of sharks, guardian of our seas. हमारा नेक्स्ट आर्टिकल भांग, गांजा और इनकी क्रिमिनलिटी के बारे में है। हाल ही में कर्नाटका हाईकोर्ट ने ये बोला कि भांग को किसी भी जगह पे प्रोहिबिटेड ड्रिंक नहीं बताया गया है और ये एनडीपीएस एक्ट के तहत जो 1985 में आया था बैन नहीं है। भांग देखिए, भांग ये एक एडिबल प्रिपरेशन होता है, मतलब कैनबिस का पौधा होता है। कैनबिस के पौधे से ही जो कैनबिस सतीवा होता है उसी की एक प्रजाति से गांजा बनाया जाता है, जो कि एनडीपीएस एक्ट में बैन किया गया है। लेकिन उसी की एक प्रजाति से बनता है भांग, वो उसके पत्तों से बनाया जाता है पीसकर, उसे लोग ठंडई या लस्सी में कंज्यूम करते हैं और इसे एनडीपीएस एक्ट में बैन नहीं किया गया है। भांग को इंडियन सबकॉन्टिनेंट में बहुत समय से सेंचुरीज ओल्ड ट्रेडिशन के थ्रू कंज्यूम किया जाता रहा है। वर्तमान में होली और महाशिवरात्रि के फेस्टिवल के दौरान भी लोग इसे लार्जली कंज्यूम करते हैं। एनडीपीएस एक्ट जो 1985 में आया वो ड्रग्स और उनकी ट्रैफिकिंग को रोकता है। इसमें किसी प्रकार का जो ड्रग जो स्पेसिफाई किया गया है उसके production, manufacturing, sale, possession, consumption, purchase और ट्रांसपोर्ट को रोका गया है। बैन ड्रग्स को मेडिसिनल और साइंटिफिक पर्पज से इसमें छूट होती है और कड़े सजा के प्रावधान हैं।
रिविजन करते हैं। CERT In ministry of home affairs के तहत एक ऑर्गेनाइजेशन है, शुद्ध रूप से गलत है, ये तो मेती के अंडर में आता है ना, हमने डिस्कस किया था। अटल ब्रिज साबरमती रिवर पे है, गुजरात अहमदाबाद में, ये बढ़िया है, सही है। एनिमल बर्थ कंट्रोल रूल्स, इसमें यूथेनेशिया अलाउड है इनक्यूरेबल इल और मॉर्टली वॉन्डेड स्ट्रीट डॉग्स को, ये तो हमने डिस्कस किया था, सही है। भांग, ये प्लांट की लीव्स यानी पत्तियों से बनाया जाता है और एनडीपीएस एक्ट में मेंशन किया गया है, गलत है, भांग मेंशन नहीं किया गया है, ये अलाउड है। वेल, ये वाइल्ड प्रोटेक्शन एक्ट ऑफ 1972 के शेड्यूल 2 में है, ये भी गलत है, ये शेड्यूल 1 में है ना। तो ये सेशन यहाँ पे खत्म हो गया। पीडीएफ आपको मिल जाएगी ONLYIAS के TELEGRAM Channel पे, वहाँ पे आप इस क्यूआर कोड को स्कैन करके भी जा सकते हो। तो जाइए वहाँ पे, पीडीएफ को डाउनलोड करिए और रिविजन करना मत भूलिएगा। That's all for now, thank you very much.